नमस्कार, मेरा नाम आरती कुमारी और मैं बरेली कॉलेज बरेली राष्ट्रीय सेवा योजना यूनिट टू की स्वयंसेविका। तो आज हम Azadi ka Amrit Mahotsav पर बात करते हैं। Subhash Chandra Bose भारत देश के महान स्वतंत्रता संग्रामी थे। उन्होंने देश को अंग्रेजों से आज़ाद कराने के लिए बहुत कठिन प्रयास किए। ये उड़ीसा के बंगाली परिवार में जन्म से Subhash Chandra Bose एक संपन्न परिवार से थे, लेकिन उन्हें अपने देश से बहुत प्यार था और उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी देश के नाम कर दी। तो चलते हैं हम लोग Subhash Chandra Bose जी के जन्म की ओर। Subhash Chandra Bose जी का पूरा नाम Netaji Subhash Chandra Bose था। उनका जन्म 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे में हुआ था। इनका जन्म स्थान कटक, उड़ीसा। इनकी माता का नाम प्रभावती, इनके पिता का नाम जानकी नाथ बोस था। इनकी पत्नी का नाम इमेली, इनकी बेटी अनीता बोस थी। इनकी मृत्यु 18 अगस्त 1945 जापान नामक देश में हुई थी। Subhash Chandra Bose जी की शुरुआत जीवन से कुछ इस प्रकार से हुई थी। Subhash Chandra Bose जी का जन्म कटक उड़ीसा के बंगाली परिवार में हुआ था। इनके सात भाई और छह बहनें थीं। अपने माता-पिता के नौवीं संतान थे। Netaji के अपने भाई शरद चंद्र जी के बहुत करीब थे। उनके पिता जानकीनाथ कटक के मशहूर वकील थे, जिन्हें राय बहादुर नाम से जाना जाता था। Netaji को बचपन से ही पढ़ाई में बहुत रुचि थी। वे बहुत मेहनती और अपने टीचर के प्रिय थे। Netaji स्कूल की पढ़ाई कटक से ही पूरी की थी। इसके बाद आगे की पढ़ाई के लिए वह कलकत्ता चले गए थे। प्रेसिडेंसी कॉलेज में बीए किया था और Netaji सिविल सर्विस करना चाहते थे। अंग्रेजों के शासन के चलते समय भारत के लिए सिविल सर्विस में जाना बहुत मुश्किल था। तब उनके पिता ने इंडियन सर्विस की तैयारी के लिए उन्हें इंडियन भेज दिया। इस परीक्षा में Netaji ने चौथा स्थान आए। इसमें सबसे अच्छे नंबर उन्हें इंग्लिश में मिले थे, जिसमें वो इंग्लिश में सबसे ज़्यादा नंबर मिले। Netaji स्वामी विवेकानंद को अपना गुरु मानते थे। वे उनके द्वारा की गई बातों का बहुत अनुसरण करते थे। Netaji के मन में देश का बहुत प्रेम था। वह उसकी आज़ादी के लिए चिंतित थे, जिसके चलते 1921 में उन्होंने इंडियन सिविल सर्विस की नौकरी ठुकरा दी और भारत लौट आए। Netaji का राजनैतिक जीवन कुछ इस प्रकार है। भारत लौटते ही Netaji स्वतंत्रता की लड़ाई में कूद गए। उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी में जुआन दे दिया। शुरुआत में Netaji कलकत्ता में कांग्रेस पार्टी के नेता रहे। चित्रा चित्तरंजन दास नेतृत्व में काम करते थे। Netaji चित्तरंजन दास को अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। 1922 में चित्तरंजन दास जी ने मोती लाल नेहरू के साथ कांग्रेस को छोड़ अपनी अलग पार्टी स्वराज पार्टी बना ली। जब चित्तरंजन दास अपनी पार्टी के साथ मिवरण पार्टी बना रहे थे, Netaji ने उस बीच कलकत्ता के नौजवान छात्र छात्राओं व मजदूर मजदूर लोगों के बीच अपनी खास जगह बना ली। वे जल्द से जल्द पराधीन भारत को स्वाधीन भारत के रूप में देखना चाहते। अब लोग Subhash Chandra Bose के नाम से जानते थे। उनके काम की चर्चा चारों ओर फैल रही थी। Netaji एक नौजवान सोच लेकर आए, वे जिससे वो नए युवा नेता के नियम पर नहीं चलना चाहते थे, वे स्वयं के हिसाब से चलना चाहते थे। तो मैं आपके सामने कुछ लाइनें बताना चाहती हूँ। देश की आज़ादी के लिए, देश की आज़ादी के लिए बाजी लगाई जान की, खुद की परवाह नहीं, परवाह की सिर्फ देश की शान की। खुद की परवाह नहीं, परवाह की सिर्फ देश की शान की। जहाँ पैदा हुए जो Netaji, जहाँ पैदा हुए जो Netaji जैसे सपूत, उस देश को ज़रूरत नहीं किसी वरदान की, उस देश को ज़रूरत नहीं किसी वरदान की। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें।